चलिए सर बेसिक जनरल एंट्री की बात करते हैं यानि सर हम बात कर रहे हैं अभी इंस्टॉल्मेंट का कहानी क्या है सर कहानी ये है कि आपके शेर्ज जो होगा वो 10 रुपे का हो सकता है और 10 रुपे को ही क्या बोला जाएगा फेस वेल्यू बोला जाएगा और इस 10 रुपे को हम एक साथ नहीं मंगवाने वाले हम इस 10 रुपे को थोड़े थोड़े तोड़ के मंगवाएंगे that is टुकडो में मंगवाएंगे 10 रुपए को टुक्डो में मंगवाया जाएगा मैंने बोला कि भाया आप 2 रुपए लेकर आये आप 3 रुपए लेकर आये आप 4 रुपए लेकर आये और फाइनल आप 1 रुपए लेकर आये अगर कई बार बोल दिया जाए ना Last वाले को कि आप balance लेकर आये तो आपको पहले इन total करना पड़ेगा और total मिस इसको minus करके फिर पता कर लेना चाहिए कि कितना balance मांगा गया है तो यानि company ने मांगा पहली बार को क्या नाम करन किया था application दूसरी बार को क्या नाम बोला था allotment तीसरी बार का first call और last बार का final बोल लो या फिर second call बोल सकते हो आप सर general entry में पहले वाली की बात करूं तो क्या general entry होने वाला है हर किसी का अपना एक अलग general entry और हर एक entry के लिए दो journal entry इस बात का ध्यान रखेगा format मैं proper सिर्फ जब मैं बना रहा हूँ तो format रहेगा, बाकी question में मैं directly करूँगा, आपको exam में यही format बिल्कुल follow करना है, कोई उपर नीचे नहीं करके आना. सर लफ, debit amount, credit amount, LF, debit amount, credit amount. particular, और यहाँ पर लिखेंगे journal entry, और अगर आप लिख सकते हैं, बहुत अच्छी बात है, in the books of, जिस company का नाम दे रखा है, हाला कि LF का use नहीं होना है, फिर भी आपको बना के आना है exam के अंदर. सर पहली बार जो हुआ था, इसको क्या नाम दिया था हमने application, तो application जब मिलेगा ना, तो सबसे पहले bank के अंदर पैसा आता है, और जो bank के अंदर पैसा आएगा ना, जो मिलेगा bank के अंदर पैसा आएगा, पहली entry क्या करेंगे हम, bank account debit, और two, अब हम जो सीख रहे हैं ना, इस chapter के अंदर हमारे preference share के भी सीखे जाएंगे, लेकिन आगे आएगा, अभी हम सिर्फ equity share को सीखेंगे, share दो परकार के होते हैं, एक preference share होता है और एक equity share होता है, preference share को पहले dividend दिया जाता है, equity share को बाद में दिया जाता है, बस इतना फ़रक है, बाकि अपने law में थोड़ा बहुत पढ़ा है, तो bank account debit to share application, share application, पहली entry, bank account debit to share application, मैं एक सवाल ले लेता हूँ, ताकि अच्छा हो करने में, मैंने बोला कि मैंने 2000 share issue किये हुए हैं, तो इसी 2000 से सारी calculation लेके चलेंगे, तो यानि सर पहला application का पैसा आ रहा है, तो क्या आएगा सर, 2000 into में, 2000 into में कितने आएंगे, 2, तो यानि मेरे पास कितने पैसे आ जाएंगे, सर, 4000 आ जाएंगे, इसके अंदर being लिखा जाएगा, सर, being क्या होगा, being के अंदर होने वाला है हमारा share application amount receive, share application amount receive, पहला question जो है, मैं यह पूरा format के साथ कर रहा हूँ, बाकि आपने भी इसी तरीके से being लिखना है, चलिए सर, अगली general entry कर लिजिए, अगली general entry इसी का दूसरा होगा, share application, account debit to, आपका equity short form में लिख रहा हूँ, equity share capital, equity share capital, यानि सर क्या होने वाला है, being, being, share application amount transfer to share capital account, मैंने थोड़ा short form यूज़ कर लिया है, सर, दो entry, अब इसको समझते हैं, सर, ऐसा क्यों, इसका मतलब क्या है, देखिए, सबसे पहले आपना मुझे पैसे देंगे, मैंने कहाँ, मेरी company के अंदर आप shares को apply करिए, तो आप ना एक form भर के देते हैं, वैसे आला कि आप तो digital form हो गया है, लेकिन आप क्या करते हैं, normally आप physical form में, आप मुझे form भर के देते हैं, तो form जैसे भर के देंगे, तो मिरे पास पैसा आएगा, और मेरे उपर liability create होगा, पैसा आया, bank मेरा debit हो गया, liability क्यों create हुआ, क्योंकि मेरे पास ये application है, इस application के बदले मुझे कुछ देना है, तो application मेरा credit हो गया, जैसे ही इस application के बदले मैं आपको share capital, यानि share certificate दे दूँँआ, तो ये application debit होके खतम हो जाता है, और उसके बाद फिर finally क्या हो जाता है, हमारा equity share capital दे दिया जाता है, तो इस तरीके से ये दो entry हमारा यहाँ पर generate होता है, सर इसके बाद अगला number किसका होगा सर, ये है हमारा allotment, हाला कि allotment का मतलब देना भी होता है, लेकिन यहाँ allotment का मतलब ये भी है, दूसरे number वाला, तो allotment की entry क्या करेंगे, सर allotment की entry क्या करेंगे, सर content में 12th का material डाल दिया है, basic clear हो जाता है उससे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं फटा-फट से shortcut लेके चल रहा हूँ, चिंता मत करिया हैं, content में डाल दिया है 12th वाला, फिर भी ये सारे आपके important है, ऐसा नहीं है कि हम बस ऐसे ही करे जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, आज देखिए, थोड़ी से लंबी class लेके इसको कर देते हैं, खत्म, चलिए सर, आगले point की बात करते हैं, सर क्या रहेगा, share allotment, और two equity share capital, share allotment, two equity share capital, कितने रुपे, तीन रुपे हैं, तो यहां हिसाब किताब बनेगा हमारा दो हजार, और multiply तीन, यानि 6000, सर हिसाब किताब बनेगा हमारा 6000, चलिए, अब 6000 के लिए being क्या लिखना है, यहां पे due हुआ है पैसा, क्या हुआ, share allotment का, amount due, share allotment का amount due, यानि सर पहली बार में आप पैसे देंगे, उसके बाद आपका पैसा due होगा, पहले मैं आपसे बोलूँगा, भाईया, पैसा दे जा, और फिर पैसे देंगे, तो यह entry पैसे मंगवाने किये, भाई, पैसे दे जा, अगली बारी की, फिर आप क्या करोगे, मुझे पैसे दे दोगे, तो मेरे बैंक खाते में पैसे आ जाएगा, bank account debit, और two, share allotment, कितने रुपए आ जाएंगे, same amount, 6000 रुपए, इसमें बहुत सारी और भी कहानी हो, दीरे दीरे हम निप्टेंगे उनसे, तर बींग क्या होगा, बींग होगा, share allotment amount received, share allotment amount received, हमने दो एंट्री कर दिया, अल्दो, हम अगली एंट्री पे अगर आएं, तो देखते हैं क्या रहता है, चलिए, हम आ जाते हैं next एंट्री पे, यानि first call, एक बर adjust कर दें इसके, ठीक है सर, हम आ जाते हैं अगली पे, सर मैंने इसका भी एंट्री कर दिया, इसका भी कर दिया, अब इसका, ये क्या है, first call, इसका नाम क्या है, share first call, share first call में क्या एंट्री करेंगे सर, सबसे पहले एंट्री होगी हमारी share first call, account debit, और two आ जाएगा equity share capital, two आ जाएगा equity share capital, इसका बिंग क्या होगा सर, सर बिंग वही रहेगा जैसे पहले लिखते थे, share, first call, amount due, due का मतलब बाकी, अब आप मुझे पैसे दोगे, और सर पैसे दोगे, तो मेरे खाते में पैसे आ जाएगे, bank के अंदर, तो इंट्री करूँगा, bank, account debit, two share first call, और सर ये amount अगर मैंने लिखा नहीं तो 4 रुपे है, तो क्या आएगा सर, दो हजार गुणा में 4, यानि आठ हजार, आठ हजार, आठ हजार, आठ हजार, तर ये एंट्री भी हो गया, done, being क्या होगा, being होगा, share first call, amount receive, share first call, amount receive, चलिए सर, इसके बाद आगे की कहानी देखते हैं, first call, इसके बाद आगे हमारा, इसे last बोल लो, जिसको मैं नाम दे देता हूँ, final call, जिसको नाम दे देते हैं, final call, entry क्या होगा सर, share, final call, account debit, to, equity share capital, इसका being मैं नहीं लिखूँगा, मैं बता दूँगा, आपको लिखना इसको, ठीक है, जो बच्चे बाद में देखेंगे, pause करके लिख लेंगे वीडियो को, क्या रख रखा है, share final call account, due, तो इसका होगा, share final call amount, amount due हो जाएगा इसका, अगली बार में क्या आने वाला है, हमारे पैसे आ जाएगे, अगली बार में पैसे आ जाएगे हमारे, सर, कितने पैसे आ जाएगे बैंक में, bank to equity share capital, नहीं, share final call, share final call, थोड़ा उपर कर देते हैं, share final call, यह मिट कैसे गया, अच्छा वो पहले का है, चलिए लिख देते हैं, क्या एंट्री होने वाला है, share final, bank account debit, two share final call, sir final call देखो एक रुपए का, तो एक इंट्व में दो हजार, that is 2000 रुपीज, 2000 रुपीज, और 2000 और 2000, मैं simple सी बात करूँ, अब देखना, entry को थोड़ा समझने की कूशिस करना, सर क्या समझें हम एंट्री में, पहला था हमारा application, application की दो entry, पहले पैसे मंगाए, फिर certificate दिया, पहले पैसे मंगाए, फिर certificate दिया, उसके बाद allotment, allotment की दो entry, पहले आप, जब एक बार आपने पैसे मांग लिए application, तो आपकी जान पैचान होगी, फिर अगली बार पहले पैसे मांगोगे, फिर आप, वो आपको पैसे देगा, तो यहाँ पे भी पहले आपने मांगा है, फिर पैसे दिये हैं, यानि simple सी बात है सर, ये किसकी entry है मांगने की, आपने मांगा है पैसा, और ये आपका क्या है पैसे receive करने का आपको पैसे मिल गये उसके नई मैंने उपर-nीचे कर दिया अच्छा उपर-nीचे हो गये तो ये किसका था सार मांगने का और ये receive करने का था ये लो आ गया ठीक है? अब अगर अगले बार भी देखें तो फिर से पहले हमने मांगा है, ड्यू किया है, फिर मांगा है, फिर रिसीब किया है, लेकिन पहले entry के अंदर क्या था? फिर आपको मिला है, फिर आपने उसको shares दिये है. तो ये कुछ basic entry है जो कि हर सवाल में मुझे करने पढ़ सकते हैं किसी को कोई दिक्कत यहां तक बताईए फटाफट ये basic entry आपको पता होना बहुत जरूरी है